नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल aur study पर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ब्याज निकालना सीखेंगे। जी हाँ दोस्तों, ब्याज जिसको इंग्लिश में बोलते हैं इंटरेस्ट, यानी हम यहाँ पर इंटरेस्ट निकालना सीखने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि गाँव से बिलोंग करते हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम ब्याज निकालना सीखेंगे gaon ka desi Tarika से। Gaon में कैसे ब्याज लिया जाता है, क्या वहाँ पर दर सेट किया जाता है और महीना में अगर ब्याज देना हो तो कितना रुपए देंगे। हम यहाँ पर Shuddh ke paison ka hisab सहित यहाँ पर सारी प्रक्रिया जानने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, तो चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं और इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, देखिए, दो हज़ार रुपयों का पाँच प्रतिशत, ये प्रतिशत का चिन्ह है, पाँच प्रतिशत की सैकड़ा सैकड़ा के हिसाब से सात महीनों का ब्याज ज्ञात करें। दोस्तों क्वेश्चन को समझना होगा आपको। ये क्वेश्चन किसी किताब का नहीं है, ये क्वेश्चन खुद से क्रिएट किया गया है और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपके दिमाग में एकदम फिट होना चाहिए क्योंकि इसका हमारी लाइफ में यूज होता है। तो देखिए यहाँ पे दो हज़ार रुपयों का पाँच प्रतिशत की सैकड़ा के हिसाब से, ये समझ रहे हैं ना, पाँच प्रतिशत की सैकड़ा, ये हिसाब क्या होता है पाँच प्रतिशत की सैकड़ा। तो देखिए सैकड़ा मतलब होता है सौ, सैकड़ा मतलब क्या होता है सौ, यानी सौ रुपये का पाँच प्रतिशत के हिसाब से, क्वेश्चन का कहने का मतलब है, मान लीजिए कि यहाँ पर दो हज़ार रुपये है, तो यहाँ पर मान लीजिए सौ रुपये होता है ना, तो सौ रुपये का पाँच प्रतिशत के हिसाब से, यानी पाँच प्रतिशत सैकड़ा बोलते, तो उस सौ रुपये का पाँच प्रतिशत के हिसाब से सात महीनों का हमको ब्याज ज्ञात करना होता। समझ रहे हैं ना, यानी यहाँ पर दो हज़ार है तो दो हज़ार में कितने सौ आएंगे, दो हज़ार में कितने सौ आएंगे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, आपको पता करना होगा कि दो हज़ार में सौ के नोटों की संख्या यानी सौ कितने से होंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, ये दो हज़ार है ना, तो आपको दो हज़ार लिखना है और सौ का नोट पता करना है कि इसमें सौ के नोटें कितना होंगे, तो इसमें सौ से डिवाइड कर दीजिए। अब देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, बीस से बच जाएगा, बीस में एक से डिवाइड करेंगे, आपका बीस यहाँ पर बीस नोट या यहाँ पर बीस संख्या निकल कर आ जाएगा। तो ये बीस नोट होगा कितने का, सौ का, सौ का नोट कितना होगा बीस। तो देखिए सौ यानी सैकड़ा का मतलब होता है कि इसमें से प्रत्येक सौ का पाँच प्रतिशत की दर से सात महीनों का ब्याज ज्ञात करना है। तो प्रत्येक सौ तो प्रत्येक सौ यानी सौ की संख्या कितना है, बीस है। तो हमको सात महीनों का ब्याज ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक महीना का ब्याज ज्ञात करेंगे। दोस्तों gaon में क्या होता है कि महीनवारी ब्याज देना पड़ता है, यानी ये दो हज़ार रुपये है ना, पाँच प्रतिशत के सैकड़े के हिसाब से है, तो दो हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत सैकड़े के हिसाब से जितना रुपये होगा ना, आपको एक महीना के बाद उतना रुपये देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मान लीजिए सात महीना आप पैसा रख लेते हैं तो कितना रुपये देंगे टोटल, तो यहाँ पर आपको लास्ट में हिसाब करना यानी Shuddh ke paison ka hisab भी पता चलेगा।
तो देखिए हम हम क्या करेंगे कि सबसे पहले सौ का पाँच प्रतिशत निकालेंगे, सौ रुपये का पाँच प्रतिशत निकालेंगे। उससे क्या होगा कि हमारा सौ रुपये का कितना ब्याज लग रहा है ये हमको पता चल जाएगा, क्योंकि पाँच प्रतिशत सैकड़ा का हिसाब है तो सौ रुपये का हिसाब करना पड़ेगा ना सबसे पहले। तो देखिए हम सौ का निकालेंगे पाँच प्रतिशत। देखिए सौ का पाँच प्रतिशत, तो चलिए सौ का पाँच प्रतिशत निकाल लेते हैं। यहाँ पर है सौ तो सौ लिख लीजिए, का का मतलब होता है गुना, पाँच प्रतिशत है तो पाँच लिख लीजिए, और इस प्रतिशत का मतलब होता है वन बाई सौ। अगर एक प्रतिशत रहे तो उसके बराबर में एक बटे सौ लिखते हैं, दो प्रतिशत रहे तो उसके बराबर में दो बटे सौ, पाँच प्रतिशत है तो इसके बराबर में पाँच और बटे में क्या हो जाएगा यहाँ पे सौ हो जाएगा। अब देखिए दो जीरो से दो जीरो कटेगा, एक का गुना करेंगे पाँच में तो आपका यहाँ पर पाँच रुपये निकल कर आ जाएगा। क्या निकल कर आ गया? पाँच रुपये, यानी सौ रुपये का पाँच प्रतिशत पाँच रुपये होगा। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा क्या निकल कर आ गया। मान लीजिए कि यहाँ पर क्वेश्चन कहता कि सौ रुपये का पाँच प्रतिशत सैकड़ा के हिसाब से सात महीनों का ब्याज ज्ञात करें, तो एक महीना का ब्याज हमारा निकल जाता अगर यहाँ पर सौ रुपया रहता तब। लेकिन यहाँ पर दो हज़ार रुपये है तो दो हज़ार पर पाँच प्रतिशत सैकड़ा के हिसाब से कितना रुपया होगा एक महीना का, ये हमको पता करना होगा। तो देखिए मान लीजिए कि यहाँ पर दो दो हज़ार रुपये में सौ के नोटों की संख्या बीस है, तो एक सौ का ब्याज हमारा निकल कर आ गया पाँच रुपया। तो यहाँ पर बीस नोटों की संख्या है तो बीस नोटों की संख्या यानी बीस सौ है, तो बीस सौ का ब्याज कितना हो जाएगा? तो देखिए एक सौ का पाँच रुपया तो बीस सौ का कितना हो जाएगा, यानी बीस का गुना कर देंगे पाँच में तो बीस पंजे कितना हो जाएगा, सौ रुपये हो जाएगा। यानी ये हमारा क्या है, ये सौ रुपये क्या है, हमारा एक मंथ का, हमारा एक मंथ का ब्याज है कितना रुपये, सौ रुपये एक महीना का ब्याज। यानी दो हज़ार रुपयों का पाँच प्रतिशत के दर से एक महीना का ब्याज हमारा सौ रुपये निकल कर यहाँ पर आ चुका है। तो दोस्तों ये तो हमारा सिर्फ एक महीना का ब्याज निकल कर आ गया। हमको क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि सात महीनों का ब्याज कितना होगा। तो देखिए एक महीने का सौ रुपया है ना, तो सौ लिख लीजिए, और सात महीने का ब्याज पूछ रहा है तो इसमें सात से गुना कर दीजिए, आपका सात सौ रुपये हो जाएगा सात महीना का ब्याज। और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो ये तो हमारा ब्याज हो गया। अब हम जिस व्यक्ति से यहाँ पर दो हज़ार रुपये लिए हैं, अब सात महीनों के बाद पैसा लौटाने जा रहे हैं तो कितना रुपये लौटाएंगे? तो उसके लिए करना क्या होगा, दो हज़ार रुपये लिए हैं ना, तो उस दो हज़ार में ये सात सौ रुपये आपको जोड़ना होगा, यानी दो हज़ार में सात सौ रुपये जोड़ देंगे और जो भी रकम आएगा उसको हम लौटा देंगे। तो चलिए यहाँ पर जोड़ लेते हैं। हमारा मूलधन है दो हज़ार रुपये, यानी दो हज़ार रुपये हमने लिया है और सात सौ रुपये हमारा ब्याज आ रहा है, दोनों को जोड़ देंगे, ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा सात और ये हो गया दो, यानी सत्ताईस सौ रुपये हमारे यहाँ पर सूद के पैसों का हिसाब हो जाएगा। और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है, आपको सत्ताईस सौ रुपये दो हज़ार का सूद सहित लौटाना है। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से ब्याज निकालना गांव के desi Tarika से आपको समझ में आ गया होगा। ये एकदम बेस्ट तरीका है जो कि गांव में खासकर यूज किया जाता है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरह के इंटरेस्टेड और वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।